हेलो एवरीवन, मेरा नाम है गगन और आप देख रहे हैं GagTech. गाइस, आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप मीशो पे अपने कस्टमर के लिए ऑर्डर कर रहे हैं और आपको नहीं पता कि आप उसमें अपनी commission kaise add कर सकते हैं, तो आज के इस video में दोस्तों मैं आपको ये करके दिखाऊंगा। तो दरअसल दोस्तों मैं आपको बता दूं कि देखिए, मुझे कई लोगों के कमेंट्स आ रहे थे, वो मुझसे उनका क्वेश्चन यही है कि उनको नहीं पता चल रहा है कि वो ऑर्डर करते वक्त margin kaise add कर सकते हैं, यानी कि commission kaise add कर सकते हैं। तो मीशो में अपडेट आ गया है, ये ऑप्शन थोड़ा चेंज हो गया, जैसे पहले होता था अब थोड़ा चेंज हो गया ये ऑप्शन। तो आज के इस video में दोस्तों मैं आपको वही दिखाऊंगा कैसे आपने ऑर्डर करते वक्त अपनी commission add करनी है। तो चलिए दोस्तों video शुरू करते हैं। video शुरू करने से पहले दोस्तों आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि ये मेरा यूट्यूब चैनल, अगर दोस्तों आपने अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब वाले बटन पर क्लिक करके इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और ये जो आप देख रहे होंगे बेल आइकन का बटन, तो इसको भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आपको सभी video के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो चलिए सबसे पहले दोस्तों मैं अपनी meesho app ओपन करता हूँ। तो दोस्तों जब आप अपनी meesho app ओपन करोगे तो यहाँ पे आप ऑर्डर कर रहे हो तो आपने सबसे पहले आइटम को सिलेक्ट करना है, अपने कार्ट में आपने आइटम ऐड कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे एक आइटम ऑलरेडी अपने कार्ट में ऐड कर लिया, ये आप देखेंगे मैंने एक आइटम यहाँ पे कार्ट में ऐड कर रखा है आपको समझाने के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे आपने आइटम को सिलेक्ट करने के बाद आपने कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक करना है। जब दोस्तों आप कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपसे आपका डिलीवरी एड्रेस पूछेगा, तो आपने अपना डिलीवरी एड्रेस यहाँ पे ऐड कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आप पहुंच जाएंगे पेमेंट वाले पेज पे। तो दोस्तों यहाँ पे आपको पेमेंट किस मोड से करनी है, आपको यहाँ पे वो ऑप्शन सेलेक्ट करना है। कैश ऑन डिलीवरी ऑर्डर करना चाहते हो या किसी वॉलेट से या ऑनलाइन पेमेंट करना चाहते हो। तो फॉर एग्जांपल अगर आप कैश ऑन डिलीवरी ऑर्डर कर रहे हो तो मैंने यहाँ पे कैश ऑन डिलीवरी सेलेक्ट किया है। तो यहाँ पे दोस्तों स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा हमें नीचे आना है। तो यहाँ पे दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको यहाँ पे कैसे अपने ऑर्डर करते वक्त commission add करनी है। तो दोस्तों यहाँ पे आप, आप देखेंगे जो प्रोडक्ट का प्राइस है वो चार सौ छिहत्तर रुपये है, यानी कि जो ये प्राइस है आइटम का वो चार सौ छिहत्तर रुपये है। तो अगर आप इसमें सौ रुपये अपनी commission add करना चाहते हैं, यानी कि सौ रुपये का आप margin add करना चाहते हैं इस ऑर्डर पे, तो आपको ये एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा रीसेलिंग दी ऑर्डर। तो दोस्तों आपने इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आप देखेंगे यस और नो का बटन, तो आपने यस पे क्लिक करना है। अगर आप ये ऑर्डर अपने कस्टमर के लिए कर रहे हैं तो ही आपको ये margin add करना है, अदरवाइज आप अपने लिए कर रहे हैं तो जितने का आइटम है आपको उतना ही प्राइस रखना है। तो यहाँ पे आपने यस कर देना है। जैसे ही आप यस करेंगे तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल चार सौ छिहत्तर रुपये प्रोडक्ट का प्राइस है, तो आपने सौ रुपये commission add करना है, तो टोटल हो गया पाँच सौ छिहत्तर रुपये। तो आपने दोस्तों यहाँ पे पाँच सौ छिहत्तर रुपये इस तरीके से ऐड कर देना है। अभी आप यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे लिखा आ गया योर margin हंड्रेड रुपीज़, तो आपने कंटिन्यू कर देना है। जब आप कंटिन्यू कर देंगे तो आपको यहाँ पे समरी दिख जाएगी अपने प्रोडक्ट की, यानी कि उसकी सारी डिटेल। तो आप यहाँ पे नीचे की तरफ आएंगे स्क्रॉल डाउन करके, तो यहाँ पे आपको आपके प्रोडक्ट का प्राइस कितना है, आपने उसमें अपना commission यानी कि margin कितना ऐड किया है, वो आपको यहाँ पे सब देखने के लिए मिल जाएगा। तो अभी आप यहाँ पे देखेंगे जो ऑर्डर टोटल वैल्यू है वो चार सौ छिहत्तर और जो कस्टमर से कलेक्ट किए जाएंगे वो पाँच सौ छिहत्तर रुपये, सौ रुपये आपने margin अपना ऐड किया है।
तो जब ये आइटम जो आप ऑर्डर कर रहे हो वो कस्टमर के जब पास जाएगा तो उसको पाँच सौ छिहत्तर रुपये पे करने होंगे। तो सौ रुपये आपके पास आ जाएंगे आपके बैंक अकाउंट में और चार सौ छिहत्तर रुपये मीशो रख लेगा। तो इस तरीके से दोस्तों आपने अपना commission add करना है अगर आप मीशो पे ऑर्डर कर रहे हैं तो। तो दोस्तों अगर आपको video अच्छा लगा हो, आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो video को प्लीज़ लाइक कीजिएगा और दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।